आज प्रभुय शुक्रिस्त के मीठे नाम में सलाम आज फिर एक बार हम पवित्र शास्त्र से कुछ सीखने वाले हैं उससे पहले हम अपने सर को जुकाए और हम प्राथना करें स्वर्ग और पृत्वी को रचने वाले स्वर्गिय और प्यारे पिता पवित्र शास्त्र में लिखा गया है पिता आप हमें बनाने वाले रचने वाले परमेश्वर प्रभु इसलिए हम आपका चेहरा देखना चाहते हैं परमेश्वर हम इस देश पर परदेशी है किस तरह से हर रोज का दिन हम आनंद से बिता पाए प्रभु इसके लिए आप हमारा मार्गदर्शन कीशे पवितरात्मा आप हमसे बात कीशे हमारे आत्मिक मनों को खोलिए आपका दैवी ग्या हमारी इंसानी बुद्धी से समझने के लिए सहाई कीशे प्रभु मान सनमान हम आपको देते हैं ये प्रात्ना ये शुके नाम से करते हैं इसलिए आप सुनो पिता आमें आज हम सीखने वाले हैं की एक दूसरे को मदद करने की या सहकार्य करने की भावना मदद करने वाली भावना या सहकार्य इस शब्द से हम सभी लोग परिचित है और एक दुसरे को मदद करने की भावना इसका मतलब सभी के कल्यान के लिए सभी के अच्छाई के लिए मेहनत करना और एक ताका जो वातावरन है उसे हम बनाते हैं मेरे प्यारे भाई और बहनो मुझे आपको बताना है कि अगर आपके और मेरे जीवन में अगर हमारे अंदर या हम में सहकार्य करने की भावना नहीं रहेगी तो हम असफल हो सकते हैं अगर हमारे अंदर वो भावना ही नहीं रही एक दूसरे को मदद करने वाली एक दूसरे को सहाई करने वाली अगर ऐसी भावना हमें नहीं रहेगी तो हम भी असफल हो सकते हैं अगर हमें हमारे जीवन में आगे बढ़ना है तो हर किसी को मदद की शरूरत है अगर हमने सोचा कि हम सिर्फ मदद लेंगे और किसी को मदद नहीं करेंगे और फिर उसे हम स्वार्थी पन कह सकते हैं लेकिन हम सहकार्य करने वाली भावना रखने वाली लोग हमें होना है और पवित्र शास्त्रुग में हम देखे रूत इसका पहला अध्याए और 16 और 17 वचन हम देखे रूत मनाली मला शोडून जा नी माजा मागे नायता परदजा आसा माला अगरा करू नका तुम्ही जेथे जाल तेथे मी येईन, तुम्ही जेथे रहाल तेथे मी रहेन, तुम्चे लोक ते माजे लोक, तुम्चा देव तो माजा देव, तुम्ही मराल तेथे मी मरेन, ओ तेथेच माजी मुट माती होईल, मुरूत्यु खेरीज, तुम्चा माजा कशाने युएक ज तो हम देखते हैं, रूत बोली, तु मुझसे ये विंती ना कर कि मैं तुझे त्याग या छोड़ कर लोड़ जा, क्यूंकि जिधर तू जाए उधर मैं भी जाओंगी, जहां तू टिके वहां मैं भी टिकूंगी, तेरे लोग मेरे लोग होंगे और तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर होगा, जहां तू मरेगी वही मैं भी मरूंगी और वही मुझे मिट्टी दी जाएगी, यदि मृत्यू छोड़ और किसी कारण में तुझसे अलग हो, तो यहोवा मुझसे वैसा ही वर्न उससे भी अधिक करे, अब यहां पर हम देखते हैं, कि रूथ बहुत ही नामी की, और फिर अब वो अपने सास से कहती है, कि मुझे छोड़ कर या त्याग कर चली जा, या मेरे पीछे मत आना, ऐसी विननती मत करना, वो कहती है कि जहां आप जाओगे, वहां मैं जाओगी, जहां आप ठिक होगे, वहाई पर मैं इंटीकी रहूंगे, और वो कहती है जहां आप रहोगे, वहां मैं रहूंगी, आपके लोग मेरे लोग बन जाएंगे, और आपका परमेश्वर मेरा परमेश्वर हो जाएगा, अब यहां पर, और वहां पर एक सास अपनी बहू को आजादी दे रही है, उसे मन चाहा चीज करने की आजादी वो दे रही है, वो कह रही है, तुझे जो करना है, वो करना, लेकिन फिर भी वो इस चीज को त्याग रही है, वो कहती है कि जहां पर आप मरोगे, वहीं पर मेरी भी मृत्यू होगी, अब मेरे प्यारे भाई और बहलों, ये जो रूत है, हम इसकी जीवन की और देखे, वो अपनी सास से कहती है, आप जहां आपकी मृत्यू होगी, वहीं पर मेरी मृत्यू होगी, जहां आप रहोगे, वहीं पर मैं जीवित रहूँगी, क्या आज के समय में ऐसे बहुएं पाई जाती है, लेकिन ये बहु कैसी है, देखिये, वो मदद करने वाले या अच्छे रिधे की स्त्री थी, लेकिन आज की परस्ति कैसी है, अगर छोटी सी भी बात हमारे मन के हिसाब से नहीं होती है, तो हम तुरंट चीजों को अस्त व्यस्त करने लग जाते हैं, लेकिन ध्यान में रखिये, हम बहु इस रिष्टे से हमारे सास के साथ हमारा रिष्टा बहुत अच्छा होना चाहिए, और एक परिवार ये छोटा सा सामोहिक लोगों का गट है, और अपने परिवार में हमारे सभी के अच्छाई के लिए बढ़ोती के लिए हमेशा राजी, हमेशा अपनी रजामंदी देने वाली बहु होना जरूरी है, हमेशा मेरे परिवार का क्या करने से विकास होगा, बढ़ोती होगी, ये सोचने वाली बहु होना जरूरी है, हर किसी की पसंद, नापसंद, सोच अलग-अलग होती है, हमारे परिवार में, हर किसी की पसंद नापसंद आलग होती है सोच आलग होती है भले अगर अपने मन के हिसाब से कुछ नहीं हो रहा है लेकिन अपने परिवार में अगर ज्यादा लोग आनंदी है तो हम भी उन सभी चीजों में सहबागी रहे हम अपनी इच्छाओं पर काबू कर पाए और अच्छे से यह समझदारी से हमें अपना घर चलाना है और फिर वो परिवार आशशित रहता है और जो है उसी में समाधानी रहना जो चीज प्राप्त होती है उसमें आनंद बनाना क्योंकि हम बहु इस रिष्टे से जिस घर में आए होते है हमने उस घर को अपनाया होता है उस घर के पिता का स्विकार हमने किया होता है उन सास का स्विकार हमने किया होता है उस घर में जो ननन्द होती है हमने उन्हें अपनाया होता है और फिर वहां पर हम बहु इस रिष्टे से आनंद निर्मान करने वाली व्यक्ति होनी चाहिए क्या हम सच में ऐसी बहुए है और हम किसी घर में अगर दास कहे कर वहां आए हुए है तो और दास का मतलब होता है जो हमारा अधिकारी हम से कहता है वही हम करते है उसे आजादी नहीं होती है वो जो दास होता है वो उस घर में हमेशा काम करते रहता है और वो और लोगों को आनंद देता है वैसे ही आज क्या आज हमारा वातावरन वैसे दिख रहा है लेकिन ये जो रूत है ये ऐसी थी अपने आपके आजादी को छोड़ने वाली हमेशा परिवार को बना कर रखने वाली और सास को आनंद देने वाली और मेरे प्यारे भाई और बहनो इस तरह से वो अपने सास के आधिनता में रहने वाली श्त्री थी लेकिन आप ऐसी परिस्तिती है हर किसी को आजादी से अपना घर चलाना पसंद है और कभी-कभी ऐसी परिस्तिती आ जाती है पत्नी के लिए पत्नी को अपने माता पिताओं को छोड़ने का समय वो पत्नी लेकर आती है कुछ स्त्रियों को राजा राने का परिवार या वैसा घर होना पसंद होता है और जब कठिनाई आती है तो तब वो अपने सास ससुर को याद करते है और इस तरह से अब लोग स्वार्थी होते जा रहे है अगर हमारा ऐसा जीवन रहेगा तो हमें फलदाई होने में या सफल होने में समय लग सकता है लेकिन अगर हम नीश्वार्थी जीवन जीते है अगर हम और लोगों को आनन देने वाले लोग बनेंगे हम एक दूसरे को सहकार्य मदद करने वाले लोग बनेंगे जब हमारे सास सासूर बुढ़े हो जाते हैं तो उनके बुढ़ापे में उनका खयाल रखना उनकी ओर ध्यान देना अगर हम ऐसे करने वाले बहुए बनेंगे तो बिलकुल हमें आशिश प्राप्त होंगी लेकिन मेरे प्यारे भाई और बहनो ये जो रूथ थी ये इतनी सुन्दर थी कि वो अपने सास के अधिन्ता में रहने वाली थी और कहती थी कि मुझे मत कहना कि मैं तुझे छोड़ कर चली जाओ या मैं तुझे दूर हो जाओ प्रेश दे रोड़ और वो कहती थी आप जहाँ जाओगे वही मैं आऊंगी आप जहाँ टिकी रहोगी वहीं पेमें टिकूंगी आपके लोग मेरे लोग होंगे और वो ऐसी निस्वार्थी रूथ थी और सुन्दर तासे भरा हुआ जीवन उसका था उसमें अच्छे गुण थे और उसका परिणाम ऐसा हुआ रूत इसका दूसरा अध्या है और ग्यारा वचन से आगे हम देखे बावास तिला मनाला तुझा पती मेले पासुन तू आपले सासुशी कशिव आगलीस वो तू कशा प्रकार आपली माता पित्रे और जन्म भूमी सोडून तू ला आप परिचित आसे लोकात आलीस ही सविस्तर हकीकत माला समझली आहें बावास ने उससे उत्तर दिया जो कुछ तूने पती की मृत्तिव के बाद अपनी सास से किया है और तू किस प्रकार अपने माता पिता और जन्म भूमी को छोड़ कर ऐसे लोगों में आई है जिनको तू पहले न जानती थी ये सब उजे विस्तार के साथ बताया गया है यहोवा तेरे कार्य का फल दे और इस्राइल का परमेश्वर यहोवा जिसके पंखो तले तू शरण लेने आई है तू तू पूरे पारेतोशिक देओ तू जे पूरा बदला दे उसने कहा है मेरे प्रभू तेरी अनुग्रह की द्रिष्टी मुझ पर बनी रहे क्योंकि यद्यपी मैं तेरे दासियों में से किसी के भी बराबर नहीं हूँ तो भी तू ने अपनी दासि के मन में पैठने वाली बात कहकर मुझे शान्ती दी है अब मेरे प्यारे भाईयों और बहनों बावाज जब इस बात को जान चुका था तो उसने कहा कि तू अपने सास के साथ कैसे रही है अपने माता पिता और जन्म भूमी को छोड़ कर अपनी सास के साथ कैसे बनी रही है ये सब मुझे विस्तार में बताया गया है और रूत इसका चौथा अध्याए और तेरा वचन ऐसा कहती है तब बौआज ने रूत से विवा कर लिया और वो उसकी पत्नी हो गई और जब वो उसके पास गया तब यहोवा की दया से उसको गर्ब रहा और उसके एक बेटा उत्पन हुआ अब देखिए क्या हुआ उसके अंदर जो सहकार्य की भावना मदद की भावना वो विध्वा हो चुकी थी लेकिन बौआज ने उसके बाद उससे विवा किया और परमेश्वर ने उसे एक बेटे से आशशित किया तब स्त्रियों ने नावमी से कहा यहोवा धन्य है जिसने तुझे आज छुडाने वाले कुटुम्बी के बिना नहीं छोड़ा इसराइल में इसका बड़ा नाम हो और ये तेरे जी में जी ले आने वाला और तेरे बुढ़ापे में पालने वाला हो क्योंकि तेरी बहु जो तुझसे प्रेम रखती है और साथ बेटों से भी तेरे लिए स्रेश्ट है उसी का ये बेटा है और जो बहु है और यहां पर ऐसा कहा है साथ पुत्रा पिक्षापन ही सुना दिका है साथ बेटों से भी स्रेश्ट बहु या बहु वो ठेरी है और परमेश्वर ने रूत के लिए बोवास को खड़ा किया और तुरंद उसे बच्चे का आशिश दिया और 16 वचन फिर नावमी उस बच्चे को अपनी गोद में रखकर उसकी धाय का काम करने लगी और उसकी पडोसिनों ने ये कहकर नावमी के एक बेटा उत्पन हुआ है लड़के का नाम ओबेद रखा इशे का पिता और दाउद का दादा वही हुआ पहा ही जी रूत होती सहकार्य ची भावनाती चे मदासनारी ये जो रूत थी जो सहकार्य की भावना रखने वाली परमेश्वर ने तिला कसा आशिर्वाद दिला परमेश्वर ने उसे किस रिती से आशिशित किया अगर हमारे अंदर भी सहकार्य की भावना रहेगी तो देखना परमेश्वर कैसे चमतकार करते हुए मार्गों को बनाएगा और ये रूत आशिशित हुई क्या आप भी ऐसे ही बहुए बने हैं कि जो सहकार्य करने वाली अगर आप मदद करने वाली बहुए बनते हैं तो परमेश्वर आपके घरों को फलदाई बनाए रखे लेकिन अगर आपके अंदर एक ताकी सहकार्य की भावना नहीं रहेगी इसलिए आज जैसे हमने परमेश्वर का वचन सुना है हम अपने आपको जाचे क्या जब हमें किसी को मदद करने का समय आया तब हमने उस बात को नजर अंदास किया है अगर ऐसा हमने किया होगा तो हम पश्चताप कर सकते हैं मेरे प्यारे भाईयों और बहनो अगर हमारे जीवन में किसी ने हमें भी मदद की होगी तो हम भी किसी और को क्यूं मदद नहीं करें कभी कभी हम औरों से सहकारियों की भावना रखते हैं लेकिन हम कभी किसी को मदद नहीं करतें फिर अगर ऐसा हमारा जीवन रहेगा तो आज हम पश्चताप कर सकते हैं और कह सकते हैं कि परमेश्वर हम एक शमा कीची पुरुष इस रिष्टे से स्त्री इस रिष्टे से अगर हम स्वार्थी जीवन जी रहे हैं तो हम पश्चताप कर सकते हैं सहकारियों की भावना नहीं रहेगी तो हम पश्चताप कर सकते हैं अगर हम सहकार ये करने वाले बनेंगे तो परमेश्वर आपको जरूर आशिशित करेंगे रूत ही ये मदद करने वाली स्थी और परमेश्वर ने उसे बहुत आशिश दिये और वही इसराइल का परमेश्वर वह आपको भी आशिशित रखेगा हम है वहाँ पर खड़े हो जाए हम अपने सर को जुकाए और आई हम प्राठना करे स्वर्ग और पृत्वी को रचने वाले स्वर्गिया प्यारे पिता प्रभु मेरे भाई भेलों को मैं आपके चर्णों में लेकर आता हूँ परमेश्वर मैं आप से विनंटी करता हूँ आज जो वचन हमने सीखा है कि हमारे अंदर सहकार्य की भावना बनी रहे और हम नीस्वर्थी लोग रहे परमेश्वर मेरे भाई बहे अगर उन में वो सहकार्य की मदद करने की भावना नहीं रहेगी तो परमेश्वर आप उन्हें पश्चतापी रिध्य दीजिए और परमेश्वर अगर वो स्वार्थी रहेंगे तो परमेश्वर आप उन्हें नी स्वार्थी बनाईए परमेश्वर ये बहुत बड़ी बात है परमेश्वर अगर हम सहकार्य करने वाले लोग बने प्रभू मेरे भाई भेनों के रिधे में प्रभू 30-60 प्रतिशत नहीं तो 100 प्रतिशत फल लाने वाला फल और परमिश्वर ये वचन गहराई तक उनके रिधे में जाए और प्रभू ये वचन नहीं समझने देने वाली सारी दुष्ट बुरी शक्तियों को हम ये शुके ना निकल और चलेशा प्रभू मैं आपसे विनंति करता हूँ प्रभू जैसे रूथ ही बहु थी प्रभू जैसे वो सहकार्य करने वाली बहु थी प्रभू हर घर में बहु बोलकर अपने सास को अपने ससुर को सहकार्य करने वाली बहु बने प्रभू परमिश्वर मैं आपसे विनंति करता हूं आज के इस पल से रूथ में जो सुन्दर गुन थे प्रभु जो सहकार्य की भावना उसमें थी प्रभु ये गुन मेरे सारी कलिस्या में आए और प्रभु सभी को आशिश देना परमेश्वर मैं आप से विनंति करता हूं जो निराश है उन्हां आशा जो बिमार है उन्हें चंगाई दीशिए प्रभु जो दुख में है उन्हें आनन दीशिए प्रभु मेरे भाई बेनों के मन के सारी कामनाओं को पूरा करना और इतना ही नहीं परमेश्वर प्रभु जो बिमार है प्रभु सारे हमारे देश से निकल जाए हमारे देश को आ येश्यु के नाम से करते हैं इसलिए आप सुनो पिता आमें आमें त्याज बरोबर महत्वाची सूचना है उसी बात के साथ एक महत्वपूर्ण सूचना है और मुझे ये बताते हुए बड़ा आनन्द महसूस होता है और महाराष्टर राज्य सरकार ने सुन्दर निर्ने लिया है और सोमवार से ही बिल्कुल सारे प्राथ्न स्थानों को खोला जाने वाला है इसलिए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों जो हम सभी लोग बिल्कुल राह देख रहे थे कि कब मंदिरे खुलेंगी और परमेश्वर की क्रिपा से और महाराष्टर राज्य सरकार ने जो निर्ने लिया है तो बिल्कुल कल से ही सारी प्राथ्ना स्थान खोलने वाली है इसलिए अग्दी येनारे याज गुरुवार पासूर आने वाले इसी गुरुवार से अपली प्राथ्ना मंदिर जा है ते नियमित्पने चालू करना ताले ले आए तुम्ही सरोजन यूशक्ता आप सभी लोग आ सकते है ये तस्तना प्रते कानी आप अपले मास्क आना हुए आते वक्त हर किसे ने अपने अपने मास्क लेकर आए ये वड़ा संगतो आनी तुम्ही रजा गेतों और इतना कहते हुए मैं आप से विदा लेता हूँ आनी आता येनारे सभे पासूर और आने वाली गुरुवार के सभा से आपन नियमित भेटना रहा हूँ और हम फिर से मिलने वाले हैं परमेश्वर तुम्हाल आशिर्वाद परमेश्वर तब तक आप सभी को आशिशत रखें धन्यवाद